हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं एक ऐसे प्लांट को इंट्रोड्यूस कराने जा रही हूँ आपके पास साथ, जो कि दी बेस्ट है इंडोर प्लांट और वो आपके कम, कमरे के जहाँ आपने रखा हुआ है वहाँ के आसपास की एटमॉस्फेयर को बहुत ही क्लीन और प्यूरीफाई करता है और ऑक्सीजन देता है बहुत ज़्यादा और आपके एटमॉस्फेयर को बहुत ज़्यादा अच्छा बना देता है। वो प्लांट थोड़ा सेंसिटिव भी होता है, अगर उसकी अच्छे से केयर किया जाए तो बहुत लंबे टाइम तक आपके पास भी रह सकता है। वो उस प्लांट के बारे में मैं अभी बताऊंगी आपको। दोस्तों, उस एरिका, उस प्लांट का नाम है areca palm. Areca palm NASA द्वारा भी रिकमेंड किया गया है कि ये बेस्ट प्यूरीफाई प्लांट है। इसको अपने घर में लगाने के लिए रेकमेंड किया गया है। आप भी लगा सकते हैं। और ये थोड़ा सा थोड़ा ट्रिकी होता है, सेंसिटिव होता है ये प्लांट। ये देखिए, ये रहा, ये मेरे, ये मदर प्लांट है, ये, ये वाला मदर प्लांट है और इसके साथ में मैंने जो दूसरा प्लांट है इसके इसी से अलग करके ये वाला बनाया था। ये, ये इसको ह्यूमिडिटी बहुत पसंद है। इसके आसपास अगर ह्यूमिडिटी रहती है तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है। और यही अगर ज़्यादा ठंड हो गया और ज़्यादा गर्मी हो गई तो ये थोड़ा स्ट्रेस में आ जाता है प्लांट। तो हमेशा इसको शेड में रखना चाहिए। शेड लविंग प्लांट है और इसकी पत्तियों में मिस्टिंग, पानी की मिस्टिंग करते रहो तो ये बहुत खुश रहता है प्लांट। और इस प्लांट की मिट्टी हमेशा वेल ड्रेन बनानी चाहिए। फिफ्टी परसेंट मिट्टी है तो थर्टी परसेंट रिवर सैंड और ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट। इसको खाद की भी ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि क्योंकि खाद इसको सिर्फ फरवरी मार्च में डाल दो। मैं वर्मी कंपोस्ट डालती हूँ या अपना किचन वेस्ट से जो मेरा कंपोस्ट बनता है वही डालती हूँ, बाकी और एक्स्ट्रा खाद नहीं डालती इसमें। पूरे साल फिर वही जो मैं लिक्विड घर में, घर की किचन से बने हुए जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होते हैं वही बना सब प्लांट को देती हूँ, तो इसको भी दे देती हूँ। तो ये बहुत अच्छे से ग्रो भी कर रहा है। ये बेबीज़ भी अब दे रहा है बाहर। ये वाला बेबी मैंने इसी से अलग किया था। ये बहुत अच्छा। ये बेबी का एक है कि जब भी तुम इसके बेबी ट्रांसप्लांट करते हो किसी भी प्लांट के, उसके मदर प्लांट के पास ही उसको रखो। देखो एग्लोमिन, एग्लोनिमा के प्लांट को रख, मैं ये बेबी मैंने अलग किए थे तो इसके मदर प्लांट के पास ही रखा है। ऐसी मैंने ये अरिका पाम के भी बेबी को इसी के साथ रखा हुआ है। ऐसी मैंने ये मनी प्लांट के जितने भी मैंने कटिंग ग्रो की, ये इसके मदर, मदर प्लांट के साथ ही रखा हुआ है। एरो, ये एरो हेड का भी है, ये मैंने कई बेबी प्लांट काट करके नए बनाए थे, उनको भी मैंने इन्हीं के मदर प्लांट के साथ रखा हुआ है, जब तक वो अच्छे से ग्रो नहीं हो जाते, क्योंकि वो मदर प्लांट के साथ सेफ महसूस करते हैं कि हाँ हम अपने उसी एटमॉस्फेयर में ही हैं, अलग नहीं हुए हैं। ये देखिए, ये एरो हेड को भी मैंने उसके बेबी से ट्रांस वो करा था, प्रोपोगेट किया था, तो वहीं रखा हुआ है।
तो ये एक टिप तो ये हो गई कि जब भी आप इसके बेबीज़ अलग करते हो, नया प्लांट बनाते हो, तो उसके मदर प्लांट के पास ही इसको रखो। दूसरा, इसको ह्यूमिडिटी पसंद है और शेड पसंद है। डायरेक्ट सनलाइट तो इसकी दुश्मन है। डायरेक्ट सनलाइट पड़ी एकदम से इसके पत्ते पी, पीले पड़ जाते हैं।